Welcome to sociology classes. मैं हूं आपका दोस्त Shibu. आज हम IGNOU MPS 003 के एग्ज़ाम के रिलेटेड Important Topics और एग्ज़ाम के रिलेटेड Important Questions को थोड़ा डिस्कस करने वाले हैं कि हमारे एग्ज़ाम के लिए कौन सी चीज़ें ज़्यादा कॉमन है। यहाँ पर मैं पहले एक चीज़ बता देता हूँ कि मेरे इस चैनल के Playlist सेक्शन पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। आप लोग Playlist को फॉलो करोगे तो आपको ज़्यादातर चीज़ें वहाँ पर ही मिल जाएंगी। यहाँ पर हम अब देखते हैं कि कौन से कौन से वो Important Topics है जो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। पहला है गांधी जी का कंट्रीब्यूशन। गांधी जी ने इंडियन नेशनल मूवमेंट में किस तरीके का कंट्रीब्यूशन किया है वो हमें जानना होता है। और ये जो क्वेश्चन है ये बहुत बार पूछे जाने वाला एक क्वेश्चन है, इस वजह से इसको आप लोग ज़रा ध्यान से स्टडी करके जाना। फिर है the directive principles of state policy. यहाँ पर सिर्फ directive principle of state policy अगर आप लोग पढ़ के जाएंगे सिर्फ इतने से नहीं होगा, आप लोगों को साथ साथ इसका क्या पॉजिटिव साइड है ये भी आप लोगों को थोड़ा देख के जाना होगा। फिर है India के सिनारियो में पॉलिटिकल डेमोक्रेसी और इकोनॉमिक डेवलपमेंट। इस चीज़ को हम बेसिकली तीन स्टेजेस में डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन इसमें से दो स्टेजेस बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पर है 1947 से लेकर 1967 में तक क्या डेमोक्रेसी और डेवलपमेंट में चेंजेस हुए हैं, और फिर 1991 से हम किस तरीके का बदलाव देखते हैं। इसमें से जो 1991 में जो बदलाव हुए थे उसको हम बेसिकली एलपीजी रिफॉर्म कहते हैं, यानी कि India ने लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन को 1991 में एडॉप्ट किया था। इसके बाद India का इकोनॉमी और डेमोक्रेसी में बहुत ज़्यादा बदलाव आया था। आपको एग्जाम में सिर्फ एलपीजी, एलपीजी रिफॉर्म कहकर भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, इस वजह से थोड़ा केयरफुल रहिएगा आपको क्या पूछा जा रहा है और आपको क्या आंसर करना है। फिर है class and caste inequalities in India. यहाँ पर क्वेश्चंस आपको सिर्फ कास्ट इनइक्वलिटी के बारे में भी पूछ सकते हैं या फिर क्लास इनइक्वलिटी के बारे में भी पूछ सकते हैं, या फिर दोनों के बीच में रिलेशन को भी पूछा जा सकता है। यहाँ पर जो भी चीज़ें हैं, ज़्यादातर चीज़ें आपको मेरे Playlist पे मिल जाएंगी, आप लोग उसको ज़रूर फॉलो करना। फिर है सेंट्रल लेजिस्लेचर या फिर जिसको हम पार्लियामेंट कहते हैं। पार्लियामेंट में जो पार्लियामेंट का स्ट्रक्चर है इसको आप लोगों को थोड़ा अच्छी तरीके से देखना होगा। साथ साथ लोकसभा और राज्यसभा ये दोनों को स्पेसिफिकली इंपॉर्टेंस देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर है इंडियन फेडरलिज्म। इंडियन फेडरलिज्म को हम कहते हैं कोजी फेडरलिज्म। यहाँ पर इंडियन फेडरलिज्म में क्या क्या फीचर्स है ये आप लोगों को जानना होगा। साथ साथ working system of Indian federalism भी आपको जानना होगा, यानी कि India में फेडरलिज्म के वजह से किस तरीके का बदलाव हुए हैं।
फिर है seventy third amendment act and seventy fourth amendment act. Seventy third amendment act जिसको हम पंचायती राज एक्ट भी कहते हैं, और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट जिसको हम अर्बन लोकल गवर्नेंस एक्ट भी कहते हैं। ये दोनों को सिंगल भी पूछा जा सकता है या फिर इकट्ठा भी पूछा जा सकता है। फिर है peasant movements in India. India में जो पीजेंट मूवमेंट है, हम अलग अलग स्टेजेस में India का पॉजिटिव पीजेंट मूवमेंट देखते हैं। प्री कॉलोनियल टाइम पे एक तरीके का मूवमेंट था, फिर इंडिपेंडेंस के बाद इमीडिएटली हम एक तरीके का पीजेंट मूवमेंट देखते हैं, और आजकल जो कॉन्टेम्पोररी India है वहाँ पर हम अलग तरीके का पीजेंट मूवमेंट देखते हैं। यहाँ पर पीजेंट मूवमेंट से सेपरेटली भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पर खासकर जो कॉन्टेम्पोररी India में जो पीजेंट मूवमेंट्स है, जिसको हम न्यू फार्मर्स मूवमेंट भी कहते हैं, इसके ऊपर भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं। फिर एक और Important टॉपिक है role of media in democracy. यहाँ पर इसको आप लोग थोड़ा स्टार लगा लेना क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। हमारा मीडिया का क्या रोल है हमारी इस डेमोक्रेसी में। अब यहाँ पर जो भी टॉपिक है, ज़्यादातर टॉपिक आप लोगों को मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे मिल जाएगी। आप लोग ज़रा प्लेलिस्ट सेक्शन चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड कर दी है। अगर आप लोगों को और भी कोई वीडियोस चाहिए तो आप लोग ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना, मैं कोशिश करूँगा वो वो वीडियोस आप लोगों को प्रोवाइड करने के लिए। फिर जो Important टॉपिक है वो है identity politics in India. India में आइडेंटिटी पॉलिटिक्स हम बहुत ज़्यादा देखते हैं। यहाँ पर कास्ट को लेकर, रिलीजन को लेकर, लैंग्वेज, एथनिसिटी, ये सारे चीज़ों को लेकर हम आइडेंटिटी पॉलिटिक्स देखते हैं। इसमें से कास्ट जो है ये बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला एक क्वेश्चन है। कास्ट को लेकर India में किस तरीके का आइडेंटिटी पॉलिटिक्स होते हैं, इसके रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर है ह्यूमन डेवलपमेंट। ह्यूमन डेवलपमेंट का जो डेफिनेशन है ये याद रखना होगा। साथ साथ अलग अलग क्या अप्रोचेस है हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट को समझने के लिए और ह्यूमन डेवलपमेंट का क्या क्या इंडिकेटर्स है, इसको भी आप लोगों को थोड़ा जानना होगा। ये टॉपिक बेसिकली एक इजी टॉपिक है, लेकिन इसमें हमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है डेफिनेशन को लेकर। फिर है जेंडर एंड डेवलपमेंट। यहाँ पर जेंडर एंड डेवलपमेंट में जो वोमेन इन डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट है ये हमें थोड़ा अच्छी तरीके से देखना होगा। यहाँ पर डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स के साथ हमारा जेंडर किस तरीके का रिलेशन रखता है ये हमें जानना होता है। खासकर महिलाओं के उन्नति के लिए क्या-क्या स्टेप्स लिए गए हैं ये हमें ज़्यादा पूछे जाते हैं। फिर है रीजनलिज्म इन India, यानी कि अलग-अलग रीजन्स को लेकर किस तरीके का हम पॉलिटिक्स देखते हैं India में।
India में हम लैंग्वेज के बेसिस पे रीजियन देखते हैं, फिर रिलीजियन के बेसिस पे रीजियन देखते हैं, कास्ट के बेसिस पे देखते हैं, अलग अलग तरीके का हम रीजियन देखते हैं। और यहाँ पर रीजियलिज्म रीजियनलिज्म India में हम बहुत ज़्यादा देखते हैं। फिर है कॉजेस ऑफ इंटरनल माइग्रेशन। यहाँ पर इंटरनल माइग्रेशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पर इंटरनल माइग्रेशन का कारण क्या है और India में इंटरनल माइग्रेशन का क्या सिनेरियो है, ये आपको पूछा जाता है। अब इंटरनल माइग्रेशन को थोड़ा घुमा के भी पूछा जाता है। यहाँ पर आप लोगों को पूछा जाएगा कि रूरल अर्बन जो माइग्रेशन है इस इसको इंटरनल माइग्रेशन के साथ रिलेट करके क्वेश्चन में पूछा जाता है। फिर है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट। ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका डेफिनेशन जिस तरीके से दिया गया है आपको उसी तरीके से देखना होगा, साथ साथ इसके जो अलग प्रिंसिपल्स है ये भी आप लोगों को देखना होगा। फिर है religious politics in India. India में हम रिलीजियन को लेकर बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स देखते हैं। खा खासकर आज के टाइम में हम हिंदू रिवाइवलिज्म का जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत ज़्यादा देखते हैं। शिवसेना इसके जैसे और भी बहुत सारे ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज है जो सिर्फ रिलीजन के ऊपर बेस करके बनी हुई है। इस वजह से India में रिलीजियस पॉलिटिक्स हम ज़्यादा देखते हैं। फिर है एथनिसिटी इन India. India में एथनिसिटी का क्या क्या रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, अलग अलग जगहों पर किस तरीके का एथनिसिटी देखते हैं ये हमें जानना होगा। और साथ साथ जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात है, India के जो नॉर्थ ईस्ट है वहाँ पर किस तरीके का एथनिसिटी को लेके पॉलिटिक्स होता है ये आप लोगों को जानना होगा और ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। फिर आप लोगों को आखिर में देखना होगा procedural democracy and substantive substantive democracy. ये दो डेमोक्रेसी के टाइप आप लोगों को जानना होगा और इनके रिलेटेड थोड़ा बहुत और टॉपिक डिटेल आप लोगों को देखना होगा। अब यहाँ पर जो भी टॉपिक है आप लोग अगर ये सारे टॉपिक कवर कर लोगे तो आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट ये श्योर है कि आप लोगों को एग्जाम में पांच क्वेश्चन यहाँ से मिल ही जाएंगे। और यहाँ पर जो भी टॉपिक्स है ज़्यादातर टॉपिक मेरे यूट्यूब चैनल पे दिए हुए हैं, वहाँ पर Playlist सेक्शन पे आप लोग देख सकते हो। और साथ साथ मैं और कोशिश कर रहा हूँ कि बाकी जो टॉपिक्स है वो आप लोगों को प्रोवाइड कर दूँ। अगर आप लोगों को कोई क्लासेस की ज़रूरत है तो कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को वो क्लास प्रोवाइड करने के लिए। तो चलिए आज का क्लास यहाँ पर ही ख़त्म करता हूँ। अगर क्लास से कोई मदद मिला हो तो वीडियो को Like और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. जब आप दोस्तों के साथ चीज़ें शेयर करोगे तभी उन्हें पता चलेगा कि आप उनके लिए केयर करते हो। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।